Hello students, I'm Santosh Pannu and I'm back with my new session. Okay, so let's get started. बच्चों, जैसा कि आज हमारा एग्ज़ाम हुआ है टेंथ ऑफ जनवरी को, और जो हमारा ग्राम सचिव की जो सेकंड शिफ्ट थी उसका ये पेपर है बच्चे, जो मैं आपसे डिस्कस करूंगी। जैसा मैंने आपको प्रीवियस पेपर में बताया था कि मैं evening shift भी आपके साथ शेयर करूंगी, तो आगे बढ़ लेते हैं बच्चे कि कैसे ये पेपर पूछा गया था, क्या उसके क्वेश्चंस थे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है बच्चे कि Satish reminded him his promise but he was quite indifferent to what Satish said. अगर हम यहाँ पर देखें बच्चे तो इस सेंटेंस में हमें क्या दिख रहा है कि रिमाइंड वर्ब यूज हुई है, ठीक है, और रिमाइंड के लिए जो हम प्रेपोजिशन यूज करेंगे बच्चे that is होती है रिमाइंड ऑफ, ठीक है, किसी चीज़ की याद दिलाना, ठीक है, मतलब यहाँ पर जो मीनिंग है वो हमारा क्या है, याद दिलाना, ठीक है। तो सतीश ने मुझे याद दिलाया किसके बारे में, his promise, जो उसने प्रॉमिस किया था, ठीक है। तो इस तरीके से अगर हम देखें बच्चे तो ना ये रिमाइंड फोर हो सकता, ना रिमाइंड ऑन हो सकता, ना रिमाइंड फोर होता, और ना ही हम टू लगाएंगे। तो आपकी यहाँ पर करेक्ट चॉइस बनेगी बच्चे रिमाइंड ऑफ, और इसका वर्ड मीनिंग है बच्चों किसी चीज़ की याद दिलाना। तो यहाँ पर याद किसके बारे में दिलाया जा रहा है, प्रॉमिस के बारे में। रिमाइंड किसको किया जा रहा है, हिम को किया जा रहा है। ओके, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवेंथ। आगे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगर हम यहाँ पर देखें बच्चे तो क्वेश्चन हमें दिख रहा है कि on what I know of him I can easily affirm that he is a good husband. अगर यहाँ पर हम इस सेंटेंस को देखें बच्चे तो देखिए क्या दिख रहा है कि on what I know of him, ये जो ऑन के, ऑन के साथ जो वोट लगा रखा है बच्चे, इसका कोई सेंस यहाँ पे नहीं निकल रहा। भाई या तो हम ये कहें भी जो कुछ भी मैं जानता हूँ, whatever I know of him, या तो हम इस तरीके से लिखें या फिर हम इसको दैट से शुरू करें, राइट। लेकिन हम यहाँ पर ऑन what नहीं कर सकते। और जैसा आपने देखा कि ए पार्ट जो सेगमेंट है उसके बाद ये जो बात है वो हमारे सेगमेंट नंबर टू यानी कि बी में लिखी गई है, तो मैं एरर इसी पार्ट में निकाल निकालूंगी। बाकी आपके सारे ठीक हैं, affirm that he is a good husband. Okay, तो आपके यहाँ पर करेक्ट चॉइस हो जाती है बच्चे बी, क्योंकि हमें एरर फाइंडिंग करनी थी और एरर हमारे बनेगी बी सेगमेंट में। क्लियर बच्चों, आगे बढ़ लेते हैं next question. Ravi was always of the good fortune of others. बच्चों यहाँ पर कुछ वर्ड दिए हुए हैं। इरिटेबल, जैसा कि आप समझते हो कि जो रवि है वो इरिटेबल नहीं हो सकता, ठीक है। मिजरेबल का मतलब होता है बिल्कुल दयनीय सिचुएशन जो होती है, that is miserable, ठीक है, पैथेटिक आप जिसको कह सकते हो, ठीक है। तो मिजरेबल को मैं यहाँ पर हटा देती हूँ। ग्रीडी होता है लालची, जिसको लालच है, ठीक है। अब यहाँ पर एक शब्द हमें दिख रहा है बच्चे एनवियस। ओके, तो अब ये देखिए मैं आपको थोड़ी सी इसकी डिटेल देना चाहूंगी बच्चों। एक शब्द हम यूज करते हैं जेलस।
जेलस हम कब फील करते हैं बच्चे? जब हमें अपनी चीज़ के खोने का डर होता है। चीज़ आपकी है लेकिन आपको डर है, आपको जलन हो रही है कि कहीं आप अपनी चीज़ को खो ना दो, ठीक है, that is jealous. लेकिन एनवियस कौन सा होता है बच्चे? जब चीज़ दूसरे की होती है। एनवियस कब फील करते हैं हम? जब चीज़ दूसरे की होती है और दूसरे की चीज़ को देख करके जब हम जलते हैं, राइट। मैंने अपने बच्चों को ये कैसे पढ़ाया था वो बताती हूँ आपको। एनवी जो शब्द होता है, एनवी जो शब्द होता है बच्चे, ये हमने कैसे रिलेट किया था देखिए। एनवी का एक डिओड्रेंट आता है बच्चे, अगर आपने मार्केट में देखा हो तो। कोई पर्सन डिओड्रेंट लगा के आपके आगे से चला गया, आप पीछे से जल रहे हो कि वाह कितना अच्छा परफ्यूम है, बट परफ्यूम तो अगले के पास है। तो हमने इसको ऐसे रिलेट किया था कि एनवी का मतलब क्या है कि चीज़ दूसरे की है, जल आप रहे हो, राइट। तो अब अपने सेंटेंस पे आ जाओ बच्चे कि जो रवि था वो दूसरों के गुड फॉर्च्यून से, तो गुड फॉर्च्यून से जो कि दूसरों का है उससे वो क्या फील करेगा? एनवियस फील करेगा, वो जेलस फील नहीं करेगा, राइट। तो अभी तो यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन ही तीन थे बच्चों जिसमें जेलस था ही नहीं, तो बहुत सिंपल बात हो गई कि भाई हमारा आंसर यहाँ पर क्या जाना था, एनवियस। लेकिन जस्ट इमेजिन जेलस भी ऑप्शन में होता तो भी आप यहाँ पर एनवियस करते, क्योंकि बात हो रही है दूसरों की चीज़ को देख करके जलने की, और यही हमारी ट्रिक होती है बच्चे, ठीक है। तो ये मैंने काफ़ी मेरे बच्चों के साथ डिस्कस किया है क्लासेस में, ठीक है। और आप इसको डिओड्रेंट से रिलेट कर लें। जैसे एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि envy strikes a women when she saw her husband talking to another women, तो वहाँ पर हम यहाँ पर ये लिखेंगे कि भाई एनवी फील नहीं होती, कोई भी लेडी है उसका जो हस्बैंड है वो दूसरी लेडी से बात करता है तो वहाँ पर वो जेलसी फील करती है, क्योंकि अपनी चीज़ के खोने का डर है यहाँ पर, ठीक है। कई पति महोदय <laughs> आप समझ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे बच्चे तो हम वहाँ पर ये कहेंगे कि जेलसी स्ट्राइक हो रही है, एनवी स्ट्राइक नहीं हो रही उसको। और इसी तरीके से आना चाहिए था जेलसी लिखेगा एनवीएस, और ऑपोजिट करके वो एग्जाम में एरर बनाता रहता है। तो I hope कि आपको क्लियर हुआ है। आगे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट में कह रहा है कि users complain about the artificial, एक वर्ड गिवन है बच्चे, ऑफ वॉर गेम्स। बच्चों अगर हम यहाँ पर जरा सा भी सोचें तो एक बार पार्ट ऑफ स्पीच की बात करते हैं बच्चों। आर्टिफिशियली जो वर्ड है ये पार्ट ऑफ स्पीच में एडवर्ब है, ओके। आर्टिफिक और जो आर्टिफिशियल हैं बच्चे ये पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव हैं, ठीक है जी। जैसे स्पेसिफिक कहते हो, आई सी पे जो खत्म होते हैं, ठीक है। आर्टिफिशियलिटी, टी वाई जुड़े हुए पार्ट ऑफ स्पीच में हमेशा नाउन होते हैं, जैसे कि booty, beauty, quantity, quality, T Y honesty, ठीक है। तो टी वाई पे जो खत्म होते हैं पार्ट ऑफ स्पीच में ये क्या होते हैं, नाउन होते हैं। अब एक बार सेंटेंस में रिक्वायरमेंट देखते हैं बच्चे क्या है। आपके लिए हेल्प क्या थी बच्चे कि ऑफ यहाँ पर दिख रहा है आपको, आप यहाँ पर देख रहे हो ऑफ, और आपने कॉम्बिनेशन देखा होगा कि नाउन, ऑफ और सेकंड नाउन। मैंने आपको काफ़ी सारी प्रेपोजिशन की बातें सिखाई हैं। तो देखिए यहाँ पर जो वर्ड हमें चाहिए ऑफ प्रेपोजिशन से जस्ट पहले यहाँ पर जो वर्ड चाहिए वो किस फॉर्मेट में चाहिए, नाउन फॉर्मेट में। और नाउन वाला वर्ड कौन सा है बच्चे, जो टी वाई पे ख़त्म होगा। तो यहाँ पर आपकी करेक्ट चॉइस बनेगी बच्चों फर्स्ट। तो यहाँ पर आपको करना पड़ेगा option number one, artificiality, T Y वाला, और यही इसका लॉजिक भी था। ठीक है बच्चे, तो यहाँ पर मैंने आपको काफ़ी सारा पढ़ाया है। फिर भी कोई नया व्यूअर है तो एक बार आप Pannu's English Classes के, अ, सेशन नंबर एट को विजिट करो, जहाँ पर आपको बताया गया है कि why we use preposition in English grammar. Okay, तो एक बार आप वहाँ पर ज़रूर विजिट करें ताकि आपको ये चीज़ें समझ आएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है बच्चे कि choose the correct synonym of the word underline in following sentence from the alternatives given below it. बच्चों एक वर्ड लिखा है the voluble host has created a lively atmosphere during the programme. यहाँ पर अगर हम देखें बच्चे तो जिस पार्ट को अंडरलाइन किया गया है उसका आपको बेस्ट सिमिलर वर्ड बताना है। तो वहाँ पर आपका फ-, अ, जो सिमिलर वर्ड बनेगा बच्चे that is talkative. बच्चों मैंने क्या बोला कि इंग्लिश में कोई शब्द कभी भी सिनोनिम तो होता ही नहीं, हमें तो बेस्ट सिमिलर बताना होता है, क्योंकि अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूँ वॉल्यूबल और टॉकेटिव में तो भी बड़ा फर्क होता है। वॉल्यूबल वो पर्सन होता है जिसके पास जो बहुत ज़्यादा बोलता है लेकिन उसके सब्जेक्ट मैटर में जब दम नहीं होता तो जो ज़ोर ज़ोर से बोलता है, just to attract his audience, अपनी ऑडियंस को अट्रैक्ट करने के लिए जो ज़ोर ज़ोर से बोलता है तो उसको हम कहते हैं वॉल्यूबल। ठीक है, टॉकेटिव कौन सा होता है, person who speaks too much. यहाँ पर वो जोर से नहीं बोल रहा बट वैसे ही कॉन्टिन्यूसली वो बोल रहे हैं। तो इसके लिए हम बहुत सारे वर्ड क्लास में पढ़ते हैं। हम एक शीट करते हैं कि एक वर्ड के क्या दस आप सिमिलर वर्ड बना सकते हो, दस आप ऑपोजिट बना सकते हो। तो वहाँ पर हमने काफ़ी सारे वर्ड पढ़े हुए हैं इसके, जैसे कि ग्लिब का मतलब भी होता है बातूनी। ठीक है, हमने बना हुआ एक शब्द चैटर बॉक्स, चैटर बॉक्स, ठीक है, उसके बाद चैटी, ठीक है, चैटी भी वही होता है, गैरुलस भी वही होता है, ठीक है, लोकेसियस भी वही होता है, क्योंकि लोका का मतलब होता है बोलना और जो बहुत ज़्यादा बोलता है यानी कि लोकेसियस। ठीक है, तो ये सारे ही वर्ड हमारे किसके सिम-, सिमिलर वर्ड हैं, यानी कि a person who speaks too much. ठीक है, तो यहाँ पर जो आपके ऑप्शंस थे बच्चे वो हमारा यहाँ पर हो जाता है ए। ठीक है, and what is the reason, even हमें क्या करना था, बेस्ट सिमिलर वर्ड देना था, तो इसलिए हमने कर दिया टोकेटिव। ह्यूमरस कौन सा होता है, जिसको सुन करके या देख करके हंसी आती है। फियरी होता है थोड़ा सा गुस्सेल टाइप का, यानी कि जो जिसको थोड़ा सा गुस्सा ज़्यादा आता है। और वेल ड्रेस्ड होता है जिसने अच्छे से ढंग से, जिसको अच्छा ड्रेस सेंस है और उसने अच्छे से कपड़े पहन रखे हैं, तो that is well dressed. Okay, तो यहाँ पर आपकी राइट चॉइस हो जाती है बच्चे ऑप्शन नंबर ए। तो I hope कि आपको ये क्लियर हुआ। आगे बढ़ लेते हैं बच्चे, एक फ्रेज पूछी गई थी straight from the horse mouth. बच्चों ये जो फ्रेज है इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ था? बच्चों ये जो फ्रेज है ये कहीं ना कहीं हॉर्स से जुड़ी हुई है, ठीक है। अब आप पूछोगे जी हॉर्स से कैसे जुड़ी, तो माइथोलॉजी की जो कहानी है वो क्या कहती है बच्चे कि जब भी किसी पर्सन को कोई हॉर्स खरीदना होता है तो वो क्या करता है कि स्टेबल में जाएगा, वहाँ पर घोड़े बंधे होंगे, ठीक है। वो क्या करता है, हॉर्स के मुंह में जो दांत होते हैं, टीथ होते हैं, वो उनको देखता है। और इसलिए देखा जाता है क्योंकि टीथ देख करके हम हॉर्स की एज का अंदाज़ा लगाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हमें लाइन की एज पता करनी है तो उसकी नाक के कलर को देखा जाता है। ये कुछ साइंटिफिक फैक्ट हैं बच्चों कि भाई कलर के हिसाब से हम लाइन की एज निकाल सकते हैं। ठीक ऐसे ही पेड़ पेड़ों की भी आपने समझा होगा, डेंड्रोलॉजी जिसको कहते हैं कि भाई कैसे उम्र पता की जाती है। इन the same way जब हॉर्स खरीदेंगे तो उसके टिथ देख करके उसकी एज का पता लगाया जाता है। अब मान लीजिए आपने कोई भी इंफॉर्मेशन दी, आप किसी की एज बता रहे हो हॉर्स की, तो वहाँ पर आप क्या बोलोगे कि सीधा आपने जाके मुंह खोला और आपने उसके टीथ देखे और आपने सीधा क्या बता दिया, उसकी एज बता दी। तो ये जो इन्फॉर्मेशन होगी ना बच्चे, ये कैसी इन्फॉर्मेशन है, ये बिल्कुल डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन है क्योंकि आप तो मुंह खोल के देख रहे हो, ठीक है। और इसलिए एक्यूरेसी के जो चांसेस हैं वो ज़्यादा हैं। और इसीलिए ये फ्रेज यूज़ होती है बच्चे कि कोई भी ऐसी बात जो सीधी यानी कि सोर्स से आपके पास आ रही है और जो एक्यूरेट भी है। तो इसीलिए बच्चों यहाँ पर आपकी जो करेक्ट चॉइस होगी वो क्या होगी बच्चों, ये ए नहीं हो सकता है, foretold by using information given by somebody who is directly involved and therefore likely to be accurate. तो आपके यहाँ पर चॉइस हो जाती है बच्चे बी, और ये टू बी रॉन्ग ये नहीं हो सकता है आपका, और told by somebody who was in a great hurry ये भी नहीं हो सकता। तो I hope कि माइथोलॉजी की कहानी से आप इसको थोड़ा सा रिलेट करेंगे। बच्चों हम जितनी भी इडियम एंड फ्रेजेज हैं वो इसी लॉजिक से सीखते हैं, ठीक है। तो ये थे बच्चे आज के पेपर के कुछ क्वेश्चंस जो मैंने आपसे डिस्कस किए। आपने अभी चार शिफ्ट हो चुकी हैं ग्राम सचिव के पेपर की, आपने क्या अंदाज़ा लगाया बच्चों? जो मैं कंक्लूड कर पा रही हूँ बच्चे वो ये कर पा रही हूँ कि कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं था कि सीधा आप रूल पढ़ो और सामने आपको आंसर मिल जाए। हर क्वेश्चन में आपको दिमाग लगाना था, कॉन्सेप्चुअली देखना था। इवन छः क्वेश्चन पूछे गए थे बट छः के छः क्वेश्चन में कोई ना कोई लॉजिक था, कॉन्सेप्चुअल चीज़ें थी, रटा हुआ आप कुछ नहीं कर सकते थे इसमें, ठीक है ना। तो प्रैक्टिकल तरीका यही है बच्चे कि इंग्लिश को कॉन्सेप्चुअली सीखिए, अगर आप कॉन्सेप्चुअली करते हो, क्वेश्चन को समझते हो, डायरेक्शन ढंग से पढ़ते हो, तो आप तीन को एलिमिनेट करके एक अपने करेक्ट आंसर तक जा सकते हो। क्लियर गाइज? आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। तो चलिए स्टूडेंट्स, फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट सेशन में। Till the time we meet soon, keep learning, keep loving English. Thanks for watching.